यार ब्रदर एक चीज बताईए जो आपकी सुजू की XS 125BT है वो कैसे कनेक्ट होता है इसको डिजिटल मीटर है वो कैसे कनेक्ट होता है फोन से और जो डिजिटल मीटर में जो नेविगेशन जो शो करता है वो किस तरीके से शो करता है एक उसके लिए शॉट वीडियो है कि कैसे हम अपने सुजू के एक्सेस को कनेक्ट किया जाए हमारे स्मार्ट फोन से सो यह वीडियो आपके लिए है सो वीडियो को एंटर ज़रू देख रहा है सो माई डियर फ्रेंड्स जिस परसन की भी बीड टाची है या ग्रोथ नहीं होती है या रफ है या शाइनिंग नहीं करती है तो मैं रिकमेंड करूं वहां मार्स पाई जी एससी बीड ओल यह प्रोड़क्ट नैच्रल इंक्रीडेंट्स के साथ बना हुआ है और यह कोई भ सबसे पहले हम प्लेइश टोर को ओपन करते हैं वहाँ है पर सर्च में लिखेंगे शुजुकी कनेक्ट और क्लिक करेंगे हम इसके बाद आपको तीन आप्शन आएंगे तो थर्ड आप्शन में सुजुकी राइट क्नेक क 라고に क्रणा है और install कर देना है install होने के बाद इसको हम open करेंगे open करने के बाद हम यह next करेंगे कम चकम 6 बारी आएगा at least यह next next करने के बाद finish आएगा option अब यह create profile option आगया है अब इसमें हम riders name जैसे प्रशान गुलाटी लिखा है location में Delhi your ride में आपने access 125 SC को क्लिक करा scooty को आपने choose कर लिया और terms and condition टिक कर दिया allow कर देंगे टिक कर देंगे टिक होने के बाद यह connect हो जाएगा अब इसमें odometer trip A trip B सब आ गया है अब यह notification सा है इसको आप accept कर लेंगे इसमें जैसे incoming calls sms, whatsapp calls, whatsapp texts आपके उपर है आपने notification लाना चाहते है तो आप टिक कर सकते हैं इसके बाद speed warning के उपर मैंने टिक कर दिया अब हम आते हैं GPS पे GPS में मैंने click करने के बाद अभी मेरी current location दिखा रहा है so now where do you want to go उस पे click करा अब मैं जाना चाहता हूँ जैसे कि रोईनी sector 5 मैंने उस पे click करा और tick कर दिया अब ये location permission मांग रहा है तो allow all the time कर देंगे फिर हम right side पर click करेंगे और उसके बाद हमारा navigation on हो गया so हम back करते हैं और एक last option है जहां पर आप अपनी profile को edit कर सकते हैं camera gallery कोई भी आप photo लगाना चाहें लगा सकते हैं इसमें आप अपना नाम चेंज करना चाहें नाम भी चेंज कर सकते हैं so आप trips देख सकते हैं कि कितने trips आपके हुए हैं last park location भी आप देख सकते हैं तो इसमें काफी सारे options है so चलिए अब हम चलते हैं कि कैसे navigation show होता है दिजिटल मीटर पर तो पहले हमने वही सुजुकी राइट पर क्लिक करा और क्लिक होने के बाद हम accept कर देंगे इसके बाद नीचे option आ रहा है pair with सुजुकी क्लिक करेंगे अब हम और यह हमारा connect हो गया welcome प्रिशांत कुलाटी अब हम GPS open करेंगे इसमें आप show होगा कि अभी हम currently कहाँ पर है फिर इसके बाद उपर जब आप जाएंगे कि where do you want to go उसके पर क्लिक करेंगे उसके बाद रोविनी सेक्टर फाइट जैसे मैंने एक एक एक्जामपल लिया है मैंने क्लिक किया अब राइट साइट पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद ये navigation on हो जाएगा आपके phone में और आप digital meter में देख सकते हैं कि उसके अंदर arrows दिखा रहा है कि 60 meter बाद हमें right लेना है तो ऐसे इसमें show होता है कि हमें right लेना है तो ये बहुत easy हो जाता है चलिए आईए अब देखते हैं digital meter में क्या-क्या show होता है तो पहले तो left side में time दिखा रहा है फिर petrol show करेगा उपर Bluetooth option फिर उसका signals फिर मेरो mobile में कितनी battery है ये temperature के बारे में बताया हुआ है इसके बाद आप जो speedometer जो होता है फिर नीचे kilometers दिखाएगा जैसे ये voltage का है आपकी battery के voltage का दिखा रहा है फिर इसके बाद आपकी total kilometers फिर trip A, trip B तो ये सारी detailing इसके नगद दी हुई है ये है high beam का option भी है इसमें indicators right, indicator left ये सारी options इसमें दी हुए है तो आप देख सकते हैं कि एक ego का भी option इसमें आया हुआ है तो thank you so much friends वीडियो को लाजट टक देखने के लिए तो मेरी इस वीडियो को like कर दीजिए और कुछ भी आगर आपको problem आ रही है या कुछ आप पूछना चाहते है तो comments में आप पूछ सकते हैं और मेरी इस वीडियो का शेयर करना चाहते शेयर भी कर सकते हैं and subscribe करना नहीं लेगा so thank you so much friends वीडियो को लाजट टक देखने के लिए